Hello and welcome to Sports Yaari. इस वक्त जो आपकी स्क्रीन पर आपको खिलाड़ी दिख रहे हैं वर्ल्ड क्लास प्लेयर हैं, लेकिन उनकी एक और बात ने उन्हें और ज्यादा खास बना दिया है। वो बात क्या है इस वीडियो में आपको समझाएंगे और कैसे जो एक बहुत बड़ी डिबेट इस वक्त पर इंटरनेशनल क्रिकेट में चल रही है, कंट्री वर्सेस क्लब, क्या पैसा एक प्रायोरिटी बन चुका है और उसको कैसे बचाना है, अपनी क्रिकेट को कैसे प्रायोरिटाइज करना है, इसका बहुत तगड़ा एग्जाम्पल Pat Cummins ने दिया है। इस वीडियो में आपको पूरी जानकारी देंगे। अगर आप चैनल पर नए हैं सबसे पहले Subscribe करें, पसंद आए इंफॉर्मेशन तो लाइक भी करें और शेयर भी करें। अब बढ़ते हैं इस पूरे के पूरे मुद्दे की तरफ। ऑस्ट्रेलियन मीडिया के मुताबिक, यानी कि न्यूज कॉर्प इन पर्टिकुलर, उनकी रिपोर्ट के मुताबिक Pat Cummins ने वन मिलियन डॉलर की डील ठुकरा दी है और वो डील उनको ऑफर की गई थी भारत की तरफ से। इंडिया में से city based T20 league के लिए Pat Cummins को अप्रोच किया गया, जहां पर उनको मिलियन डॉलर एक डील दी गई थी जो Pat Cummins ने मना कर दी, क्योंकि Pat Cummins चाहते हैं प्रायोरिटाइज करना इंटरनेशनल क्रिकेट को, ऑस्ट्रेलिया को, और उन्होंने साफ कहा है कि सबसे बड़ी चीज उनके लिए है ऑस्ट्रेलियन क्रिकेट। और साथ ही साथ क्रिकेट ऑस्ट्रेलिया और तमाम एडमिनिस्ट्रेटर्स को एक सीधे-सीधे ये भी बता दिया है कि आपको अपनी क्रिकेट को प्रोटेक्ट अगर करना है तो आपको भी बेहतर कदम लेने पड़ेंगे। तो शुरुआत करते हैं, एक एक कर समझाएंगे पूरी की पूरी वीडियो में कि कैसे ये पूरी बातचीत उन तक पहुंची थी। तो जैसे कि मैंने बताया कि न्यूज़ कॉर्प ने पूरा मामला रिपोर्ट किया था, फिर Pat Cummins ने मीडिया से बात करते हुए क्या कुछ कहा एक बार ये आपको दिखाते हैं। अगर आप ये डील भारतीय जो है, अ, अ, करेंसी में अगर कन्वर्ट करना चाहेंगे तो करोड़ों की डील थी। अगर आप जो हम बात करें कि one million dollar Australian one million dollars को कन्वर्ट करके भारतीय रकम में देखेंगे तो तकरीबन, अ, पांच करोड़ तीस लाख तक ये सम आता है। तो Pat Cummins ने कहा था कि भाई ये इस तरीके की जो अपॉर्चुनिटीज हैं वो बहुत ज़्यादा हैं और बहुत ज़्यादा आजकल आपके पास आ भी रही हैं। और as a sport in Australia यहां पर इंपॉर्टेंट हो जाता है कि आपका विजन क्या है। और ऑस्ट्रेलियन क्रिकेट इसको इस तरीके से देखना चाहिए कि अगले पांच दस सालों में हम कैसे प्रोटेक्ट करते हैं ये, क्योंकि चीजें बार बार आएंगी और हमें कोशिश करना है कि हम प्रोएक्टिव रहें। हम सब की प्रायोरिटी है कि ऑस्ट्रेलियन क्रिकेट जो है वो नंबर वन प्रायोरिटी रहे और ये कैसे मैनेज करना है, ये जब डिफरेंट डिफरेंट चीजें सामने आ रही हैं आपको कैसे मैनेज करना है, तो ये एक जिम्मेदारी जो है एडमिनिस्ट्रेटर्स की भी, क्रिकेट ऑस्ट्रेलिया की भी रहेगी। और ये जो जैसे मैंने बात आपको बताई कि ऑस्ट्रेलियन एसोसिएटेड प्रेस से बातचीत करते हुए Pat Cummins ने कही थी। आगे अगर बढ़ें तो इसके बाद Pat Cummins ने बताया कि आपको अपनी कंट्री के लिए खेलना वो नंबर वन प्रायोरिटी है और वहां पर उन्होंने मेंशन किया है जस्ट अबाउट एवरीवन, और यहां पर ऑस्ट्रेलिया की उन्होंने पर्टिकुलरली बात करी है। लेकिन यहां पर यह भी ध्यान देना होगा कि स्केड्यूलिंग क्या है और यहां पर उन्होंने साफ तौर पर लिखा है and in payment and in vision of just what it means to be an Aussie cricketer.
तो उन्होंने सारे मुद्दे रख दिए, पेमेंट की भी बात करी है, विजन की भी बात करी है, और क्रिकेट ऑस्ट्रेलिया हालांकि one of those cricket board जो अपने खिलाड़ियों का बहुत अच्छे तरीके से ख्याल रखता है। और यहां पर यह भी नहीं भूलना चाहिए कि Pat Cummins ऑस्ट्रेलिया के टेस्ट कप्तान भी हैं, आईपीएल में अगर आप देखें तो उनके पास बहुत एक अच्छी डील भी उनके पास है, तो that means पैसों की कभी अभी उनको उस तरीके की जरूरत नहीं पड़ी। लेकिन Pat Cummins यहां सिर्फ अपना पक्ष नहीं रख रहे हैं, Pat Cummins कुछ उन खिलाड़ियों का पक्ष रख रहे हैं जो शायद एक तरीके से बडिंग क्रिकेटर्स हों, जो ऊपर आ रहे हों, बट उनको अपॉर्चुनिटी ना मिले। अगर उनको अपॉर्चुनिटी ना मिले तो क्या वो इस तरीके से इन रास्तों पर जाएंगे जहां पर वो बेटर डील्स की तरफ जाएंगे, जिसका एग्जाम्पल हमने हाल फिलहाल में बहुत ज्यादा देखा है। साथ ही साथ ये भी नहीं भूलना होगा, जहां पर जिसका जिक्र आगे भी होगा कि ट्रेंट बोल्ट रिलेटेड जो हमने देखा था कि उन्होंने अपना नेशनल कॉन्ट्रैक्ट छोड़ दिया है और उन्होंने ये कहा कि जब तक वो अवेलेबल रहेंगे, न्यूजीलैंड क्रिकेट ने भी ये मान लिया कि जब जब वो अवेलेबल रहेंगे सिलेक्शन के लिए और जब हम भी कंफर्टेबल देखेंगे दोनों पार्टीज कि हाँ हमें उनकी जरूरत है तो वो खेलेंगे, अदरवाइज ट्रेंट बोल्ट जो है वो अब ज़्यादातर आपको फ्रेंचाइजी क्रिकेट में दिखेंगे। हो सकता है जो T20 वर्ल्ड कप है वो उनका आखिरी हो, उसके बाद जो है फिफ्टी ओवर वर्ल्ड कप आपको उसके बाद वो लिमिटेड ओवर फॉर्मेट में दिखे ही ना, और शायद टेस्ट क्रिकेट में ट्रेंट बोल्ट का अब दिखना मुश्किल है। तो उन्होंने दूसरा रूट अपनाया था जो Pat Cummins ने अभी छोड़ दिया। हालांकि Pat Cummins जैसे मैंने बोला कि priority wise well paid Australia में कप्तान भी हैं और एक बहुत जिस तरीके से हमने बात करी है कि बिल्कुल साफ तौर पर अपनी बात रखते हैं। तो आगे बढ़ते हैं जो आगे और ज़्यादा जो हिस्से हैं इस कॉन्वर्जेशन के, और यही मैं आपको जो बताना भी चाहता था कि I think realistically more and more people are going to go down that route for a variety of reasons, so I think we have to be conscious of that. ये उन्होंने वहां पर न्यूज़ कॉर्प के जो रिपोर्टर्स थे उनसे बातचीत करी थी, क्योंकि भाई देखिए जब अपॉर्चुनिटी नहीं मिल रही होगी, सपोज आप आगे एक सिस्टम में नहीं बढ़ रहे हैं और वहां पर आपको एक तरीके से खेलने को नहीं मिल रहा, तो आप ऑब्वियसली चाहेंगे कि कहीं और पर। बीसीसीआई यहां पर इंडिया में डिफरेंट मैटर है, जहां पर आपको अगर कोई और लीग खेलनी है तो या तो आप परमिशन लीजिए, नहीं तो आपको होता है कि टोटली जो पूरी क्रिकेट है उससे रिटायर होना पड़ता है और तभी आप जाकर कहीं बाहर की लीग खेलते हैं। और पूरी तरीके से रिटायरमेंट मतलब आप आईपीएल में भी फिर नहीं खेलेंगे, डोमेस्टिक इंटरनेशनल आईपीएल सब छोड़नी पड़ती है। तो ये वहां पर एक बहुत Pat Cummins की तरफ से, जिसको एक तरीके से कहते हैं ना कि इस सोच को भी सलाम है, जहां पर उन्होंने ऑस्ट्रेलियन क्रिकेट को प्रायोरिटाइज किया है। लेकिन फिर यह भी नहीं बोलना भूलना चाहिए कि सर्कमस्टांसेस जो होते हैं वो बहुत ज्यादा अहम एक फैक्टर होते हैं। डीन एल्गार ने कहा था कि जी साउथ अफ्रीका के जो खिलाड़ी हैं देश के लिए खेले हैं टेस्ट क्रिकेट, तो उनको प्रायोरिटाइज करेगा, बट खिलाड़ी आगे थे भारत आईपीएल खेलने। खुद साउथ अफ्रीका ने, क्रिकेट साउथ अफ्रीका ने अपनी जो है T20 लीग खेलने, इसकी वजह से नेशनल जो मतलब उनकी नेशनल ड्यूटी जो है यानी कि इंटरनेशनल असाइनमेंट ऑस्ट्रेलिया के साथ वनडेर्स उनको छोड़ दिया है, क्योंकि उनका ही मानना है कि हमें अपना ये सिस्टम इन प्लेस रखना है ताकि आगे जाते हुए हमारे खिलाड़ियों को दिक्कत ना हो, और जो पैसे की वजह से अगर उनको इधर उधर जाना पड़ता हो तो उससे बढ़िया वो वेल पेड यहीं पर जो हमारी क्रिकेट साउथ अफ्रीका की जो T20 लीग जो स्टार्ट हुई और जिसमें अच्छी खासी रकम भी खिलाड़ियों को मिली है। तो ये अदर देन बीसीसीआई हम कह सकते हैं कि एक बाकी एडमिनिस्ट्रेटर्स बाकी क्रिकेट गवर्निंग बॉडीज एक चैलेंज फेस ज़रूर कर रहे हैं, क्योंकि जिस तरीके से लीग्स आए, साउथ अफ्रीका की लीग बहुत अच्छी इन्वेस्टमेंट उसमें है, बहुत अच्छे प्राइसेस जो हैं खिलाड़ियों को मिल रहे हैं। इंटरनेशनल लीग टी ट्वेंटी जो यूएई में होनी है उसमें बड़े अच्छे कॉन्ट्रैक्ट्स आप सबका इंतजार कर रहे हैं। और Pat Cummins जब अभी ये सब बात उन्होंने कही है तो उनको ये भी नहीं भूलना चाहिए कि क्रिस लिन जो क्रिकेट ऑस्ट्रेलिया का ही एक तरीके से हिस्सा हैं, भले ही कॉन्ट्रैक्टेड नहीं थे बट वो बिग बैश छोड़कर इंटरनेशनल लीग टी ट्वेंटी खेलने को तैयार थे। साथ ही साथ डेविड वार्नर को लेकर भी कुछ ये कयास जोड़े जा रहे थे, बट वार्नर ने भी फिर प्रेफर यही किया कि इंटरनेशनल लीग टी ट्वेंटी छोड़कर अपनी जो लीग है बिग बैश वो, और ये सारे के सारे जो है कहते हैं क्रिकेट बोर्ड्स के लिए एक चैलेंज भी है। लेकिन Pat Cummins ने जिस तरीके से पूरे साफ तरीके से अपनी बात रखी है, बड़ी इंटरेस्टिंग लगी। और उन्होंने जैसे मैंने आपको बताया कि उनके पास एक Million Dollar Deal थी जो भारत की तरफ से थी। इंडिया में जैसे आपको पता है कि city based T twenty leagues, उधर से उनको अप्रोच किया गया था। और इनफैक्ट ये भी था उस डील के डिटेल्स में कि आपको ऐसा भी नहीं है कि पूरा ही खेलना है, कैमियो अपीयरेंसेस भी हो सकती हैं। लेकिन Pat Cummins ने मना कर दिया उस रिपोर्ट को जो ऑस्ट्रेलियन मीडिया ने पूरा का पूरा मामला रिपोर्ट किया है, और उन्होंने साफ किया है कि प्रायोरिटी जो है ऑस्ट्रेलियन क्रिकेट है, इंटरनेशनल क्रिकेट है। तो ये थी पूरी की पूरी इंफॉर्मेशन, आपको कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। और आप इस पूरे के पूरे मुद्दे पर किस तरीके से देखते हैं कि इंटरनेशनल क्रिकेट या क्लब क्रिकेट या पैसे को लेकर क्या आपकी सोच है, पूरी की पूरी कमेंट सेक्शन में ज़रूर दर्ज करें। और ये उन्होंने जैसे आगे बता भी रखा है कि बिग टूर्नामेंट्स की जब बात होती है तो कभी-कभी आपको फॉर्मेट भी मिस करना हो सकता है। यहाँ पर भी उन्होंने वही जो है इंटरनेशनल क्रिकेट को प्रायोरिटाइज करने वाली बात रखी हुई है और उन्होंने कहा कि इसमें शायद आगे बढ़ते हुए फ्लेक्सिबिलिटी भी ज़्यादा रहेगी और किस तरीके से सारी चीज़ें रहेंगी। और हम सारे के सारे जो हैं we all prioritise playing for Australia at the moment. It's what we absolutely love doing, but realistically there are a lot of other opportunities out there which sometimes clash. उन्होंने साफ बात करी है कि भाई प्रायोरिटी वही है, लेकिन कभी-कभी हो जाता है कि इस तरीके की रहती हैं चीज़ें कि अपॉर्चुनिटीज़ ऐसी रहती हैं जो क्लैश करती हैं, लेकिन हम जो है पिक करेंगे हमेशा ऑस्ट्रेलियन क्रिकेट को। तो ये है ऑस्ट्रेलियन क्रिकेट कल्चर और उसके टॉप क्रिकेटर्स जिन्होंने साफ किया है कि इंटरनेशनल ड्यूटी से बढ़कर अभी हाल फिलहाल में कुछ नहीं, कोई पैसा नहीं, कोई रकम नहीं। तो ज़रूर अपना फीडबैक दें। अभी इजाज़त लेते हैं आपसे। Sports Yaari डॉट कॉम जो हमारी वेबसाइट है वो भी विजिट करें, कुछ फीडबैक हो तो हम तक पहुंचाएं, और CINEMA BEAST भी हमारा चैनल है उसे भी ज़रूर सब्सक्राइब करें। अभी लेते हैं इजाज़त। जय हिंद, जय भारत।